हेलो फ्रेंड्स, मैं आज अपने लाइफ पार्टनर के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ। एक्चुअली मुझे एक मेडिकल साइंस स्टूडेंट की से मैरिज करना है, तो अगर आप मेरी कुछ हेल्प कर सकते हैं तो थोड़ा ट्राई कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं मेरे बारे में कुछ आपको शेयर करना चाहता हूँ। मेरा नाम हेमंत जैना है। मेरा birth of place Kota Rajasthan है। मेरे फादर जो थे वो रेलवे एम्प्लॉय थे। मेरे पापा जी का देहांत 2013 हो चुका है और उसके बाद मेरा बड़ा भाई रेलवे में है और मैं भी हम दो भाई, हमारे टोटल फैमिली मेम्बर फाइव थे। अभी उड़ीसा में प्रेजेंट में हम, मैं और मेरी मम्मी, हम दो ही यहाँ पर रहते हैं। और मेरी छोटी बहन थी, उसकी शादी हो चुकी है। मेरा बड़ा भाई रेलवे रेलवे में जॉब करता है कोटा राजस्थान में। ठीक है फ्रेंड्स, मैं बाय प्रोफेशनल अभी यहाँ पर मैं अपने बारे में बताता हूँ। मैंने सिक्स क्लास से जॉब करना स्टार्ट किया था। सिक्स क्लास से जॉब करना स्टार्ट किया था। आज तक मैंने कम से कम अप्रोक्सीमेटली फोर्टी जॉब्स कर चुका हूँ मैं। ठीक है फ्रेंड्स, फोर्टी फोर्टी टाइप्स की जॉब का मुझे एक्सपीरियंस है। और अभी प्रेजेंट में मेरे फाइव बिजनेस कंटिन्यू में है। एक तो है कंप्यूटर, एक मोबाइल, एक जिम सेंटर, एक फार्मिंग और एक नेटवर्क मार्केटिंग। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये मेरी डिटेल्स थी। मेरा बर्थ प्लेस है four six nineteen eighty eight. अभी मेरा अप्रोक्सीमेटली एज है थर्टी फाइव। तो बस ये मेरी इन्फॉर्मेशन थी। और मैं मैं ट्वेल्थ में मेरा बर्थ प्लेस कोटा राजस्थान था, तो मैंने वहीं पर स्टडी की थी। तो मैंने high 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 highestly twelfth with science में ही किया हुआ है। ठीक है फ्रेंड, देखिए ड्रीम तो बहुत बड़ा था और भी ज़्यादा पढ़ना है। हमें मेरा ड्रीम आई का था, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। ठीक है फ्रेंड्स, पर क्या करें, मीन्स मेरा फाइनेंशियल बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं था उस टाइम पे और मैं डिपेंडेबल था अपने पेरेंट्स के ऊपर। मेरे पेरेंट्स भी मेरे को सपोर्ट नहीं कर पाए हायर एजुकेशन के लिए, तो वहीं से मुझे अपना जो एजुकेशन वहीं पर से मुझे रोकना पड़ा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतना मैं कह नहीं सकता, पर मेरा जो ड्रीम है, मैं चाहता हूँ मेरे घर के लिए एक लाइफ पार्टनर चाहिए जो कि मेडिकल साइंस की हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आप सब मेरी कुछ हेल्प कर सकते हैं तो आपका मैं बहुत बड़ा आभारी रहूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपको कह देता हूँ कि अगर जो मेरी लाइफ पार्टनर होगी उसकी क्या क्वालिटी होनी चाहिए, मैं आपको ये कर देता हूँ। वो थोड़ी मीन्स उसकी हाइट हो, क्यूट हो और मीन्स हाइट क्यूट और उसकी जो वॉइस हो वो भी बहुत प्यारी हो। ठीक है फ्रेंड्स, मैं देखिए अब क्यों कह रहा हूँ ये सब इतना कंडीशंस रखने का रीज़न क्या है। देखिए इसका रीज़न मैं आपको क्या क्लियर कर देता हूँ कि देखिए मैं क्या हूँ। मैं से मैंने अब जो इमेज छोड़ रखा है वो ऐश्वर्या जी का छोड़ रखा है, तो उनकी भी क्या हाइट है, क्वालिटी है, सिंगिंग है, मीन्स अच्छे सिंगर हैं, अच्छे डांसर हैं। तो देखिए मैं मैं मेरे लिए लेके नहीं काम कर रहा कि मेरे को ऐसे चाहिए, मैं चाहता हूँ मेरे आने वाले जनरेशन्स क्या चाहिए। देखिए अभी मैं आपको फ्रेंड्स एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ। देखिए आपका ड्रीम क्या, आपको कैसे लाइफ पार्टनर चाहिए वो मत देखिए शादी करिए। ये देखिए कि भैया आपके आने वाले जनरेशन्स, आपके आने वाले जनरेशन्स को क्या चाहिए, देखिए उसका ड्रीम क्या होगा। अगर अभी आप आपने जो भी आपका बेटा हो कि बेटी हो, कोई अगर डांसर होना चाहता है, कोई सिंगर होना चाहता है, या कोई आ, आपका मीन्स आर्मी में जाना चाहता है, कोई पुलिस में जाना चाहता है, या कुछ भी कोई इंजीनियर होना चाहता है, कोई डॉक्टर होना चाहता है, कोई साइंटिस्ट होना चाहता है, उसका ड्रीम क्या हो सकता है, ठीक है ना। तो उसके हिसाब से ही आप आ, मैं लाइफ पार्टनर सर्च करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे पता नहीं कि मैं मेरे आने वाले जनरेशन का ड्रीम क्या होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं इतना कहना चाहता हूँ कि मेरी मेरे पास बहुत सारी क्वालिटी है, मैं स्मार्ट वर्क भी कर सकता हूँ, हार्ड वर्क भी कर सकता हूँ। ठीक है प्रेजेंट, अभी रिसेंट भी मैं फार्मिंग भी करता हूँ, तो उसमें फार्मिंग में मैं अलोन ही, मैं अकेला ही सब करता हूँ। ठीक है ना, मैं पैडी की फार्मिंग करता हूँ, तो उसमें जो भी करता हूँ मैं अकेले करता हूँ, मैं किसी भी एक भी इंसान का सपोर्ट नहीं लेता। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो लाइफ पार्टनर चाहिए तो मुझे वैसी चाहिए जो थोड़ी क्यूट हो, हाइट हो और मीन्स क्यूट हो, हाइट हो, ब्यूटीफुल हो और मेडिकल साइंस की हो। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए ज़्यादा नहीं तो वो मीन्स वो टैलेंटेड हो, मीन्स मीन्स और सब चीज, एक हाइट हाइट और एक ब्रेन और एक फेस कटिंग, बस ये तीन चीज होनी चाहिए। क्योंकि इन तीन इन तीन हाइट को आप आफ्टर मैरिज ग्रो नहीं कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मीन्स आप अपने एजुकेशन को या अपने ब्रेन पावर को ग्रो कर सकते हैं, पर हाइट को ग्रो नहीं कर सकते। और जो फेस कटिंग है या आपकी लुक है वो भी आप बाद में कर सकते हैं, आप अपने आप को मीन्स ब्यूटीफुल बना सकते हैं, पर अगर बिफोर ब्यूटीफुल होगा तो और भी अच्छा रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने मेरे बारे में इतना कह दिया कि भैया मैं computer computer mobile, gym centre, farming और, और अपना नेटवर्क मार्केटिंग करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स तो इतना कहना चाहता हूँ कि अगर आप जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, जो जो जितने मेरे भाई हैं और जितने मेरे फ्रेंड्स हैं, अगर मेरी थोड़ी सी हेल्प कर सकते हैं तो कर लीजिए। और जो मेरी हेल्प करेगा, जो मेरे लिए एक मेडिकल साइंस स्टूडेंट ढूँढने की कोशिश करेगा, मैं उसको फ्री में एक कंप्यूटर और एक लैपटॉप देने वाला हूँ। ठीक है फ्रेंड्स और ये मत समझिए कि आप खाली मैं उसको ही दूँगा। वाया जितने भी उसके रेफरेंस होंगे, उनको भी मैं कुछ ना कुछ दूँगा। ठीक है फ्रेंड्स जो भी आपकी डिमांड हो, अगर आपको और भी कुछ डिमांड चाहिए मेरी हेल्प के लिए तो आप कह सकते हैं। मेरा ये मैं अपना व्हाट्सएप नंबर इसमें मेंशन कर देता हूँ। मेरा व्हाट्सएप नंबर क्या है? तो मैं अपना व्हाट्सएप नंबर इसमें मेंशन कर देता हूँ। तो उसके अकॉर्डिंग आप मुझे व्हाट्सएप करके सामने वाले कैंडिडेट का फ़ोटो सेंड कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स तो उसके अकॉर्डिंग देखिए खुली बात बताऊँ तो मैं अभी आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आप मुझे अगर व्हाट्सएप पे के कैंडिडेट का फ़ोटो सेंड कर देंगे तो उसके अकॉर्डिंग क्या देखिए, आजकल क्या मैं किसी घर पे जाके वो जो ओल्ड मेथड था कि किसी घर पे जाके एक लाइफ पार्टनर सेलेक्शंस करना और उसको मना का हाँ या ना करना, वो अलग वो ओल्ड मेथड में नहीं जाना चाहता। क्योंकि देखिए एक एक लड़कियों के क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी वो तो मैं कह नहीं सकता, पर एक लड़की को बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। अगर कोई उसके घर पे आता है शादी के लिए और वो शादी के लिए मना करके चल जाता है कि क्या करता है तो उसको बहुत दुख होता है। तो मैं जो भी चाहता हूँ, जो भी अगर वो करना है, मैं जो भी मीट करना है या जो भी करना है, मैं अपने आप को उससे डिस्प्ले करना है या इंफॉर्मेशन सेंड करनी है तो वो अगर बाय व्हाट्सएप ही हम सेंड करके कंफर्म हो जाएँ या हम व्हाट्सएप में अगर हमें लगा कि भाई हाँ हमारे लाइफ पार्टनर की क्वालिटी अच्छी है, कि हमारे ये लाइफ पार्टनर के लायक है तो हम आगे का मेथड या आगे का प्रोसेस करेंगे। अगर लगता है कि भैया वो हमारे काबिल नहीं है तो क्यों अननेसेसरी उसका टाइम लॉस करें, उसका मनी लॉस करें, उसका फ़ूड लॉस करें। ठीक है फ्रेंड्स तो एक और बात है कि भैया मेरी जो लाइफ पार्टनर है मुझे उससे कुछ भी डिमांड नहीं चाहिए। देखिए, मैं जो मेडिकल साइंस स्टूडेंट चाहिए, उसका एक ही रीज़न है फ्रेंड्स क्या? ओनली फॉर my mother ठीक है? मेरी देखिए देखिए फ्रेंड्स मैंने मेरे फादर को उसी मेडिकल की प्रॉब्लम के चक्कर में मैं मेडिकल की मेडिकल ठीक टाइम पे नहीं मिल जाने के कारण मैंने मेरे पापा को खो दिया है, ठीक है ना? मैं नहीं चाहता मेरे घर घर का कोई भी लाइफ पार्टनर को अब मैं इन फ्यूचर खोने खोऊं, ठीक है फ्रेंड्स? क्योंकि अभी मेरी, मेरे लिए मेरी मदर है, मेरी mother I love my mother, ठीक है ना फ्रेंड्स? तो मैं इतना कहना चाहता हूँ, मेरी, मेरे, मैं मेरी मम्मी को बहुत प्यार करता हूँ। तो आपसे बस इतना रिक्वेस्ट है, मैं, मेरे को बस जो मेडिकल स्टूडेंट है या जो मेडिकल की गर्ल है जो मुझसे मैरिज करने वाली है, मुझसे उसको कुछ डिमांड नहीं चाहिए, मुझे उसका कुछ डिमांड नहीं चाहिए। वो जॉब करे या ना करे वो भी मेरे लिए, उसकी भी मुझे ज़रूरत नहीं है कि वो जॉब करे या ना करे, वो उसके ऊपर डिपेंडेबल है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो बस मुझे बस एक मेरे घर के लिए, मेरे, मैं पर्सनली मेरे घर के लिए एक मेडिकल स्टूडेंट चाहिए फ्रेंड्स। अब किसी का क्वेश्चन ले सकता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, कितने लोगों ने मुझे कहा भी था कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, कि आप कितने पढ़े लिखे हो, कि आप कितना इनकम करते हो। फ्रेंड्स मैं इतना कहना चाहता हूँ, देखिए क्वालिफिकेशंस तो क्या करें, अभी मैं मैं कह रहा हूँ ना, मेरा ड्रीम आईआईटीएन का था, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है ना फ्रेंड्स। पर क्या करें, अकॉर्डिंग ऑफ फाइनेंशियल कंडीशंस को लेकर बचपन में मैंने उस पढ़ाई को वहीं पर ही रोक दिया, ठीक है फ्रेंड्स। और वैसे मैं प्लस टू मैं ट्वेल्थ विद साइंस का स्टूडेंट हूँ फ्रेंड्स, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो मैं जो जो चीज़ को मैंने अपना वो लॉस कर दिया है, मैं नहीं चाहता कि आने वाले टाइम में मेरी आने वाली जनरेशन भी उस चीज़ को लॉस करे। तो क्योंकि हर चीज़ का, हर चीज़ अपने जेनेटिक ट्रांसफ़र होती है। अगर आपकी हाइट अच्छी होगी तो आपकी आने वाली जनरेशन की भी हाइट अच्छी होगी। अगर आपका फेस कटिंग अच्छा होगा, मीन्स आप अगर ब्यूटीफुल दिखाई देते होंगे तो आने वाले टाइम में आपकी जनरेशन ब्यूटीफुल होंगी। अगर आप ब्रेनी होंगे तो ऑब्वियसली आने वाले टाइम में आपकी जनरेशन भी बहुत ब्रेनी होंगी, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो मैं चाहता हूँ कि आने वाले टाइम में मेरी जनरेशन किसी भी चीज़ को लेकर कॉम्प्रोमाइज़ ना करे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इतना मेरा ड्रीम्स है। अगर आप सभी भाई जितने भी मुझे देख रहे हैं, व्यूअर्स जितने भी देख रहे हैं, अगर मेरी इतनी से थोड़ी हेल्प कर सकते हैं तो वो आपके ऊपर मैं आपका बहुत बड़ा आभारी रहूँगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इतना रिक्वेस्ट है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और मेरी लाइफ पार्टनर को थोड़ा जल्दी से जल्दी ढूंढने की के लिए मेरी हेल्प कर दीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। क्योंकि मेरी एज, मेरा बर्थ ऑफ डेट है four six nineteen eighty eight, ठीक है। तो उसके हिसाब से मेरा अप्रोक्सीमेटली एज थर्टी फाइव हो चुका है, ठीक है ना। तो अगर थोड़ी सी आप मुझे मेरी हेल्प कर सकते हैं तो कर दीजिए, मैं आपका बहुत बड़ा आभारी रहूँगा। और ये मैं इतना कह रहा हूँ, जो मेरी हेल्प करेगा उसको जो भी मुझसे Gift चाहिए वो मुझे व्हाट्सअप कर सकता है। अपना व्हाट्सअप नंबर इसमें मेंशन कर देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो इतना आपको कहना था, इतना रिक्वेस्ट है। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so very much.